हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपनी Worksheet 43 को डिस्कस करेंगे। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना चैप्टर 5, तत्वों का आवर्त वर्गीकरण। जैसा कि हमें पता है कि हमारे आसपास सभी जो आसपास वस्तुएँ हैं वो क्या हैं, पदार्थ हैं, तो वो या तत्व है या मिश्रण है या यौगिक के रूप में वो उपस्थित हैं। अब तत्व जो है उसमें एक ही प्रकार के अणु या एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बने होते हैं। जैसे कि हम देख रहे हैं सोडियम, मैग्नीशियम, सोना, और एग्जाम्पल हम ले सकते हैं एल्यूमिनियम है, कैल्शियम है। तो ये अलग-अलग तत्व हैं जिनमें एक ही प्रकार के परमाणु उपस्थित होते हैं। अब अगर हम देखें तो अभी तक 118 तत्व ज्ञात हैं और उनमें से जो है 98 तत्व ही प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं। अब ये जो इतने सारे तत्व हमें प्राप्त हुए हैं, इन तत्वों को हमें वर्गीकृत, अ, करने की आवश्यकता पड़ी। अब क्यों वर्गीकृत किया हमने? ताकि हम अपने अध्ययन को आसान बना सकें और सुव्यवस्थित ढंग से हम इन तत्वों को आसानी से पढ़ सकें, तो इसीलिए इनकी वर्गीकरण की आवश्यकता पड़ी। अगर हम घर में भी अपने उदाहरण देखें, अ, रसोई में भी अगर हम देखें तो प्लेट्स हम एक तरफ रख रहे हैं, कटोरी एक तरफ, चम्मच एक तरफ, है ना, ताकि हमें पता है कि अगर हम आंख बंद करके भी अगर हमें कटोरी चाहिए तो हमारा हाथ उसी जगह पर जाएगा। तो इसलिए हमने क्या किया हुआ है कि अपने, अ, रसोई घर में सब कुछ व्यवस्थित ढंग से रखा हुआ है। उसी तरह अगर हम अपनी अलम-, अलमीरा की बात करें, वहाँ पर भी हम एक तरह के कपड़े एक तरफ रख रहे हैं, है ना, उसी तरह से। और अगर हम अपनी, अ, बुक शेल्फ की बात करें तो वहाँ भी एक जैसी किताबें हम एक तरफ रख रहे हैं, कॉपी एक तरफ रख रहे हैं। तो ये सब हम सुव्यवस्थित ढंग से क-, रखते हैं। क्यों रखते हैं? ताकि हमें, हम आसानी से उन चीज़ों को प्राप्त कर सकें। तो इसी तरह से वर्गीकरण की भी आवश्यकता पड़ी, क्योंकि इतने सारे तत्व हैं तो उनको भी सुव्यवस्थित किया गया ताकि कुछ तत्वों के बारे में जानकर हम सभी तत्वों की जानकारी प्राप्त कर सकें। अब कुछ वैज्ञानिकों ने इन तत्वों को किस तरह से व्यवस्थित करें उनके बारे में हमें जानकारी दी। तो उसके अंदर सबसे पहले जिन वैज्ञानिक ने हमें जानकारी दी वो थे Dobereiner. और Dobereiner का त्रिक का नियम कहलाता है, जिसमें उन्होंने उसके जो परमाणु हैं उनके तत्वों के परमाणु भार के अनुसार उनको क्रमवार लगाया और जो तीन तत्वों के समूह प्राप्त होते हैं इसीलिए उन्हें त्रिक कहा गया। तो Dobereiner के समय तीन त्रिक पाए गए थे, वो है lithium, sodium, potassium, calcium, strontium, barium, chlorine, bromine और आयोडीन। अब ये जो त्रिक का नियम है इसमें जो तीन तत्व हैं अगर हम पहला उदाहरण ले लें, लिथियम, सोडियम और पोटेशियम, तो जो बीच वाला जो तत्व है उसका परमाणु भार बाकी के दो तत्वों के बराबर होता है। तो यहाँ पर अगर हम इसको सॉल्व करके देखें तो लिथियम का होता है 6.9 परमाणु भार, पोटेशियम का होता है 39। तो अब अगर हम इन दोनों को ऐड करें, 39 और 6.9 को अगर हम ऐड करेंगे तो हमारा आ जाएगा 45.9, जिसको अगर हम दो से भाग करेंगे तो ये आ जाएगा 24.9, सॉरी 22.9, जो कि करीब करीब सोडियम के बराबर है और सोडियम का होता है 23 परमाणु भार। और ये जो डॉबरनियर का त्रिक का नियम है, ये केवल डॉबरनियर के समय सिर्फ तीन, जैसा कि अभी हमने देखा, तीन समूह जो है परमाणुओं का सिर्फ उन्हीं में ही ज्ञात हुआ था। और जो उसके बाद जो नए तत्व इसके अंदर सम्मिलित हुए, उन नए तत्वों में ये डॉबरनियर त्रिक का नियम लागू नहीं हो सका और इसलिए केवल ये तीन ही त्रिक में ज्ञात हो, हो पाया। तो ये हमें जो इसकी सीमाएँ हैं, डॉबरनियर की परिभाषा क्या है, उसके त्रिक में कौन-कौन से तीन उसने सीरीज दी थी और सीमाएँ क्या हैं, तो ये हमें प्रत्येक ये तीन बातों का हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा न्यूलैंड का अष्टक सिद्धांत। अब जैसे कि ये बात कर अष्टक माने कि हर आठवां तत्व जो है उसके गुण धर्म जो पहला तत्व है उससे मिलते हुए होंगे, और यहाँ पर भी जो तत्व हैं उनको उनके परमाणु भार के क्रम में व्यवस्थित किया गया। अब यहाँ पर इन्होंने जो है इन इस अष्टक के नियम को संगीत से तुलना की गई और इसीलिए इसे, और क्योंकि हर आठवां तत्व और पहला जो तत्व है उनके गुणधर्म आपस में मिलते जुलते हैं, तो इसको नाम दिया गया अष्टक का सिद्धांत। अब हमारे म्यूजिक में, संगीत में कौन से सात सुर होते हैं? सा रे गा मा पा धा और नी, तो ये हो गए सात सुर। और जो आठवां सुर है वो वापस सा आ जाता है। हम्म, तो इसका मतलब क्या है कि सात के बाद जो आठवां जो तत्व आ रहा है उसके गुणधर्म पहले तत्व से मिलते जुलते होते हैं। जैसे अगर हम तत्वों की बात करें या तत्व लिखते हैं हम, हाइड्रोजन, लिथियम, बेरिलियम, बोरोन, इसको हिंदी में भी हम जो है इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स में ही लिखेंगे।
कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन। उसके बाद आ गया हमारा फ्लोरीन। अब इस फ्लोरीन और हाइड्रोजन के गुणधर्म मिलते जुलते हैं। लिथियम के नीचे आ गया सोडियम, बेरिलियम के नीचे है मैग्नीशियम, मीन्स इनके गुणधर्म आपस में मिलते हैं। तो हर आठवां तत्व और उस आठवें तत्व के रिलेटिव में जो पहला तत्व है उनके गुणधर्म मिलते जुलते हैं। और ये जो न्यूलैंड का नियम है, न्यूलैंड का जो अष्टक का नियम है, ये केवल कहाँ तक लागू हो रहा है? कैल्शियम धातु तक ही, यानी कि जो हल्के धातु हैं उन तक ही ये लागू हो, होता है। और जो नए तत्व, जो नए तत्व की बाद में जो खोज की गई वो न्यूलैंड के अष्टक नियम में जो है फिट नहीं बैठते थे या उसके साथ मेल नहीं खाते थे। तो यहाँ पर और तीसरा क्या है कि तत्वों को समंजित करने में न केवल दो तत्वों को एक साथ रखा गया बल्कि असमान तत्व जिनके गुण भी आपस में समानता नहीं है उनको भी एक साथ रखा गया। जैसे हम यहाँ पर देख रहे हैं कोबाल्ट और निकल, यहाँ पर सीजियम और लैंथनम। तो ये जो तत्व हैं, दो दो तत्वों को एक साथ रखा गया जिनके गुणधर्म आपस में मिलते हुए नहीं है। तो ये है न्यूलैंड के अष्टक के सिद्धांत की सीमाएँ। तो अब यहाँ पर हमें क्या याद होना चाहिए, डॉबरनियर का नियम क्या है और किन तत्वों पे वो लागू हो रहा है, तीसरा उसकी सीमाएँ। उसी तरह से न्यूलैंड का अष्टक नियम क्या है, उस सिद्धांत के बारे में बताएँ और उसकी सीमाएँ क्या हैं। तो ये हमें छः पॉइंट्स हमें याद होने चाहिए। तो अब एक बार हम प्रश्नों को देख लेते हैं। पहला प्रश्न क्या कह रहा है, तत्व को वर्गीकरण करने की आवश्यकता क्यों पड़ी। अभी जैसे कि हमने पहले भी Worksheet में बात की थी कि हमने इसका वर्गीकरण क्यों किया, ताकि हम इसको सुव्यवस्थित ढंग से पढ़ सकें और अध्ययन, अपने अध्ययन को हम आसान बना सकें, इसलिए हमें तत्वों के वर्गीकरण की आवश्यकता पड़ी। सेकंड क्वेश्चन अगर हम देखें, ऐसे तीन तत्वों के नाम लिखें जो डॉबरनियर के त्रिक को दर्शाते हैं। तो अभी हमने जैसे लिथियम, सोडियम और पोटेशियम लिखा, तो आप ये तीन लिख सकते हो, या कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम, बेरियम हम लिख सकते हैं। तो कोई से भी आप तीन तत्वों को आप लिख सकते हो। न्यूलैंड के तत्वों को आठ तत्वों के क्षितिज पंक्तियों में विभक्त, विभक्त किया गया, ये असत्य है। और फोर्थ क्वेश्चन, न्यूलैंड के अष्टक नियम की दो सीमाएँ। अभी जैसे हमने देखा था कि न्यूलैंड के अष्टक की नि-, के नियम की सीमाएँ क्या है कि ये केवल हल्के धातुओं के लिए लागू हो रहा है और जो है इसके अंदर जब नए तत्वों की खोज की गई तो नए तत्व जो है वो इस सारणी से मेल नहीं खाते। ठीक है, तो इस तरह से हम इसके दो और तीसरा भी अगर हम लिखना चाहें तो कि दो तत्वों को यहाँ पर एक समान रखा, साथ रखा हुआ है जिनके की गुणधर्म आपस में मिलते जुलते नहीं है। अब हम अपने लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि हमें तीन तत्व दिए हुए हैं और वो पूछ रहा है कि क्या डॉबरनियर के त्रिक का नियम यहाँ पर लागू हो रहा है। तो फर्स्ट जो इन्होंने दिया हुआ है वो है सोडियम, सिलिकॉन और क्लोरीन। सोडियम का हमें दिया हुआ है परमाणु भार तेईस, क्लोरीन का हमें दिया हुआ है पैंतीस। तो हम कैसे निकालेंगे बीच वाले जो तत्व है उसका परमाणु भार कैसे निकालेंगे? सोडियम और क्लोरीन को जोड़कर जब हम इसका एवरेज निकालेंगे तो हमने पैंतीस को हमने तेईस से अगर हमारा हमने जोड़ा तो हमारा आ गया अट्ठाईस। इसको जब हम दो से भाग करेंगे तो हमारा एवरेज निकलेगा और ये आ रहा है हमारा उनतीस। तो कितना आ गया, उनतीस आ गया हमारा। और जबकि यहाँ पर हमें सिलिकॉन दिया हुआ है अट्ठाईस, तो सिलिकॉन है अट्ठाईस और यहाँ पर ये आ रहा है उनतीस, तो यानी कि यहाँ पर डॉबरनियर त्रिक का नियम जो है वो लागू नहीं हो रहा। अब हम सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड में इन्होंने हमें दिया हुआ है बेरिलियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम। तो बेरिलियम का परमाणु भार है नौ और कैल्शियम का है फोर्टी। तो इसको अगर हम जोड़ेंगे तो ये हमारा आता है फोर्टी नाइन। जब हमने इसको दो से भाग दे दिया तो ये आ गया चौबीस पॉइंट पाँच और मैग्नीशियम का है चौबीस, तो करीब करीब सेम है। तो फर्स्ट इसके कंपैरिजन में हम ये मान सकते हैं कि twenty four point five, चौबीस पॉइंट पाँच आ रहा है, तो ये डॉबरनियर का त्रिक का नियम हम इसको मान सकते हैं कि ये इसके अंदर डॉबरनियर का नियम लागू हो रहा है। तो होप स्टूडेंट्स ये Worksheet आपको क्लियर होगी। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करें। और इसमें अभी जैसे मैंने आपको बताया कि आपको याद क्या-क्या रखना है, डॉबरनियर का नियम क्या है और उसकी सीमाएं क्या है, कौन से तीन जो सीरीज़ हैं जिसमें ये नियम लागू हो रहा है। उसी तरह से अष्टक का नियम, Newlands Law of Octave या न्यूलैंड का अष्टक का नियम आपको पता होना चाहिए, उसकी सीमाएं क्या हैं। तो इतनी बातें हमें याद होनी चाहिए। और ये एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम बोर्ड एग्ज़ाम की बात कर रहे हैं तो इतना आप ध्यान में रखें। And thank you for watching this video.